दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 32 क्रॉस 30 house plan की, जो कि आपको एक बेहतरीन सा मॉडल मिलता है, जिसमें आपको बारंदा, जो अगर ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते होंगे तो बारंदा और फ्रंट एलिवेशन आपको ऐसा मिलेगा जो आप देखने पर बहुत ही बेहतरीन मॉडल देखने पे लगेगा। बत्तीस बाई तीस फीट में ये पूरा मॉडल मैंने डिजाइन किया है, जिसमें कि आपका टू साइड क्लोज्ड है, आप देख पा रहे होंगे मैंने क्लोज्ड किया है, और फ्रंट से और साइड से सिर्फ ओपन है, जो बारंदा दिया है और ये पिलर दिए हैं। और इसके बाद ये डिजाइनिंग के पर्पज़ से मैंने रेलिंग, ग्रिल, विंडो वगैरह स्टाइलिश क्रिएट किया है। तो बत्तीस बाई तीस वाले मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे, जिसमें आपको दो बेडरूम और दो लेट एंड बाथ और वॉशरूम वगैरह सारी डिटेल मिलती है। इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक इस स्मॉल house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। Small house plan पर दोस्तों आपको लगातार अपडेटेड नए नए मॉडल, नए नए डिजाइन, फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो वो भी बहुत ही बेहतरीन देखने को मिलते हैं। तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और वीडियो को अभी से लाइक कर दें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले और आप सभी लोगों के लिए हम नए नए वीडियो लगातार लाते रहें। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस मॉडल की, तो फ्रंट इसका बत्तीस फीट है और ये इसका तीस फीट है। तो बत्तीस बाई तीस में ये मॉडल मैंने क्रिएट किया है। इसमें आपको तीन पिलर मिलते हैं, एक इधर, एक इधर, इधर, और इसका बारंदा मिलता है। ये विंडो है, ये मेन डोर है, ये भी विंडो है। ये डिजाइनिंग के पर्पज़ से मैंने जो कलर किया है ये, और ग्रिल भी बहुत ही बेहतरीन यहाँ पर क्रिएट की है। ग्राउंड फ्लोर को सबसे पहले डिस्कस करेंगे। तो ये हमारा ग्राउंड फ्लोर है जो मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ। स्टेयर्स है जिससे चढ़ेंगे, बीच में मैंने स्लोप दिया है, बाइक वगैरह अगर आपको ऊपर ले जानी हो तो आसानी से आप ले जा सकें। इसके बाद अब मैं थोड़ा जूम करता हूँ, आप इससे जाएंगे, बारंदा का है, बारंदे के इस तरह मैंने देखिए रेलिंग दी है, जो कि आपका वायर की रेलिंग है जिससे आप चारों तरफ क्लोज्ड हैं। इसके बाद ये एक विंडो है, क्योंकि फ्रंट में मैंने एक रूम क्रिएट किया है इसलिए स्टाइलिश विंडो का डिज़ाइन दी है। और इसके बाद आप ये आ, जो ये देखिएगा जो छज्जा टाइप का आपको दिख रहा है, ये डिजाइनिंग के पर्पज़ से चीज़ें हैं। आप यहाँ से आएंगे तो बारंदे पर सबसे पहले आते हैं, ये आपका बड़ा सा बारंदा मिलता है, साइड में आपको एक गेस्ट रूम मिल जाता है, ये देख लीजिएगा। और मैंने इसमें बाहर से ही डोर दिया है, अंदर से नहीं दिया है। इसके बाद ये एक बेडरूम है जिसमें मैंने एक विंडो दिया है वेंटिलेशन के लिए, और ये मेन डोर है जहाँ से एंट्री करेंगे। जैसा आप एंट्री करके आते हैं तो ये एक बेडरूम जो था इसको मैंने अंदर से डोर दिया है, यहाँ से एंट्री करेंगे, एक विंडो भी दिया है। और इस बेडरूम के अलग सेपरेट लेट एंड बाथ एक मैंने ये दिया है। ये एक आपका ड्रेसिंग रूम है, आप इस बेडरूम की सहायता से इन ड्रेसिंग रूम और लेट एंड बाथ में जा पाएंगे। इस बेडरूम के लिए सेपरेट लेट एंड बाथ अलग है और ये ड्रेसिंग रूम है, इसलिए मैंने डोर दी है। इसके बाद पीछे अगर आते हैं तो यहाँ पर आपका स्टेयर्स है जहाँ से आप चढ़ना स्टार्ट करेंगे, टर्न होकर ऊपर जाएंगे। और इसके बाद ये जो एरिया कॉर्नर का है, यहाँ पे जो मैंने कंबाइंड लेट एंड बाथ दिया है सभी के लिए, common toilet and bathroom bathroom दिया है, जिसका डोर स्टेयर्स के नीचे से है। देखिएगा स्टेयर्स के नीचे से जाएंगे और आप इसमें कॉमन लेट एंड बाथ में प्रवेश कर जाएंगे। इसका ये आपका डाइनिंग एरिया यहाँ पर मैंने दिया है। इसके जस्ट सामने किचन एरिया है ये, जिसमें मैंने ये विंडो दिया है किचन में, और ये किचन में जाने के लिए इधर से डोर है जो कि मैंने ओपन रखा है। तो ये इस बेडरूम में आपको दो बेड बेडरूम मिलते हैं, साथ साथ दो लेट एंड बाथ, एक कंबाइंड और एक सेपरेट, और एक ड्रेसिंग रूम, एक डाइनिंग एरिया और एक किचन, लेट एंड बाथ और साथ साथ स्टेयर्स और एक बड़ा सा Baranda देखने को मिलता है बत्तीस बाई तीस फीट में। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हो तो आपके लिए घर बहुत ही बेहतरीन होने वाला है और आपको सारा वेल डेकोरेटेड सारी चीज़ें मिलती हैं। आप मैं इसे जूम करके और दिखाता हूँ जिससे आपका इसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिले, प्रॉपर तरीके से देखने को मिले। मैंने देखी सारी चीज़ें जो और मैक्सिमम जूम हो सकता है तो उससे दिखाया, जिससे आपको उसका रियलिस्टिक व्यू देखने को मिले। तो बत्तीस बाई तीस फीट में ये बेहतरीन सा फ्रंट एलिवेशन भी आपको मिलेगा। तो ये तो ग्राउंड फ्लोर की बात हो गई। अब हम बात करते हैं फर्स्ट फ्लोर की। तो फर्स्ट फ्लोर पर जैसे आते हैं तो चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री, फ्रंट में रेलिंग। ये देखिए रेलिंग का थोड़ा सा डिजाइन है, यहाँ से यहाँ तक तो आपका बिल्कुल 180 डिग्री गया। फिर थोड़ा सा टर्न होके जो बेडरूम था उसमें मैंने छज्जा भी निकाल दिया ढाई फीट का, बाद बाकी छज्जा नहीं निकाला, इसलिए ये थोड़ा हट के आगे की तरफ से रेलिंग बना हुआ है। और ये नॉर्मल सी ग्रिल यूज की है और ये स्टाइलिश के लिए मैंने यहाँ पर कलरफुल यूज कर दिया, कलर यूज कर दिया। और इसके बाद ये जो स्टेयर्स थी उसको ढकने के लिए गुमटी और ये डोर जिससे आप छत पर आ पाएंगे। तो ओवरऑल तीस बाई बत्तीस बाई तीस में ये मकान पूरा बनकर रेडी हो जाता है। जिसमें फ्रंट एलिवेशन की बात करें तो आपको टॉप क्लास का मिलता है, इसमें दो बेडरूम मिलते हैं, लेट एंड बाथ दो मिलती हैं और ड्रेसिंग रूम भी मिलता है और किचन भी मिलता है, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। मैं इसे जूम करके आपको और दिखाना चाहता हूँ जिससे इसकी रेलिंग की आपको आ, बिल्कुल एग्जैक्ट इसका जो टेक्सचर वगैरह है वो देखने को मिले, सारी चीज़ें मिलें। ये स्टील की ग्रिल है, इसमें बस कलर मैंने डिफरेंट यूज कर दिया है। तो यही पूरा मॉडल जो है वो मैंने आपको बनाकर दिया है बत्तीस बाई तीस। तो ये मॉडल आपको कैसा लगा मैं ज़रूर बताएं। सस्ते वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बत्तीस बाई तीस फीट के मॉडल में अगर इसके कॉस्ट की वाइट बात करें, अगर आप इसका कॉस्ट फाइंड आउट करना चाहते हैं, मटेरियल कितना लगा है वो फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो आप प्ले स्टोर पर जाएं, वहाँ पर small house plan लिखें तो हमारा ही एप्लीकेशन है वो आपके सामने आ जाए, उसे डाउनलोड कर लें। उसमें कॉस्ट और मटेरियल दोनों फाइंड आउट कर देता है वो। तो आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और इंस्टॉल करके सारा चीज़ फाइंड आउट कर लें, प्री एस्टिमेट कर लें, प्री कॉस्ट एस्टिमेट कर लें कि कितना पैसा लगेगा, कितना मटेरियल लगेगा वगैरह, सब कुछ वो बता देगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। Thanks for watching.